जे हिंद वंदे मातरम दोस्तों स्वागत आपका मोसम से जुड़ी बड़ी खबरों में मोसम भाग द्वारा जारी साजा पुरवानमान में अगले 12-24 गंठों में कई राज्यों में यलो अलर्ट जारी किया गया है तो दोस्तों हम बात करने वाले हैं कि अगले 12-24 गंठों में कौन से राज्यों और जिलों में तेज धूलवरी आंधी चलने वाली है और कहां तेज बारिस के साथ ओलावरस्ती भी हो सकती है तो हम सभी राज्यों और सभी जिलों का मोसम का हाल देखने वाले हैं तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा साथ ही वीडियो को लाइक जरूर कर दे अगर हमारे चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर ले साथ ही आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप कौन से राज्य और कौन से जिले में रहते हैं कमेंट बोक्स में जरूर बताए तो हम बात करने वाले संपुन भारत का 19 अप्रेल 2020 का मोसम का पूर्वा नुमान तो दोस्तो हम देख लेते देश भर में बने मोसम सिस्टम को उत्तर भारत पर बना पस्चिम विक्षोब आगे निकल रहा है जबकि एक नया पस्चिम विक्षोब उत्तर भारत की तरह पारा यह सिस्टम उत्री अफगानिस्तान और इसे सटे भागू पर पहुंच गया है जारखन तक एक ट्रप रेखा दिखाई दे रही है एक अने ट्रप रेखा दक्षिन पूर्वी मद्य परदेश से तमिल नाड़ू तक बनी हुई है तो पिछले 24 गंटु का मोसम कैसा था पिछले 24 गंटु के दोरान जमू कस्मीर लद्दा खिमाचल परदेश उत्राखन में क कुछ स्थानों पर गरज के साथ बोच्छारे देखने को मिली पूर्वतर भारत के कई राज्यों और कई स्थानों पर हल्की से मद्यम बारिश दर्ज की गई है जबकि पस्चिम बंगाल उत्रपूर्वी बिहार जहारखन मद्य परदेश केरल उत्री आंत्री करनाटे अगले 24 गंटों के दोरान पूर्वतर भारत में तेज हवाओं के साथ मुशलादार बारिश कई जगों पर हो सकती है पूर्वी उत्रपरदेश बिहार के कुछ हिस्सू मद्य परदेश उत्री 36 कट के कुछ हिस्सू में हलकी से मद्यम बारिश के आसार है पस्चिम बंगाल उत्री 30 आंदरपरदेश, ओडिसा, आंत्रिक तमिलनाडू, आंत्रिक करनाटक, उत्री पंजाब, उत्री हरियाना में एक दो सतानों पर बारिश हो सकती है तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें अगर चेनल पर नहीं तो च